हेलो फ्रेंड्स, ये आप हैं, ये हम हैं और आज हम Joint Stock Company टॉपिक सीखने जा रहे हैं। I am professor Rakesh Aswani, study tips channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम Joint Stock Company के बारे में क्या-क्या सीखने वाले हैं, स्क्रीन पे आपको दिख रहा है इसका introduction, features, merits and limitations. एकदम ही सिंपल भाषा में मैं आपको ये चीजें सिखाने जा रहा हूं। इतना ही नहीं दोस्तों, आपको मैक्सिमम वीडियोस का बेनिफिट मिल सके तो आप डिस्क्रिप्शन में जब चेक करेंगे तो चैप्टर वाइज वीडियोस का लिंक दिया हुआ है। पूरे चैप्टर के जितने भी वीडियोस हैं वहां पे लिंक दिया है, आपको जो भी टॉपिक देखना हो आप उसको आसानी से देख सकते हो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा और मैक्सिमम लोगों तक शेयर कीजिएगा, क्योंकि शेयरिंग ही केयरिंग है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे इंपॉर्टेंट टर्म्स। ये क्यों बता रहा हूं, Joint Stock Company तो बहुत हैवी टॉपिक होता है, कुछ बेसिक ज्ञान का होना बहुत जरूरी है। कुछ लोग डायरेक्टली पढ़ाना स्टार्ट करते Joint Stock Company, जबकि वो गलत टेक्निक है। सबसे पहले आपको पता है Joint Stock Company वर्ड हम रियल लाइफ में यूज नहीं करते, बहुत कम लोगों को ये पता है। रियल लाइफ में हम Joint Stock Company वर्ड इस्तेमाल नहीं करते, we use the word corporate. Picture भी बनी है इसके ऊपर। कॉर्पोरेट का मतलब होता है बिग बिजनेस वर्ल्ड, जहां पैसे की कोई कमी नहीं है, स्काई इज द लिमिट। अगर आप भी कॉर्पोरेट से जुड़ते हो तो डेफिनेटली आपके पास भी विटामिन एम की कोई कमी नहीं होगी। कैसे जुड़ना है ये ऑप्शंस आपके सामने। हो सकता है कि आप कंपनी के फाउंडर यानी प्रमोटर बन जाओ, पायोनियर बन जाओ। जैसे late Shri Dhirubhai Ambani is the promoter of Reliance Industries Limited. Dhirubhai Ambani जब आपकी एज के थे तो पकौड़े बेचते थे, पेट्रोल पंप पे भी उन्होंने काम किया और एक दिन उनके दिमाग में आइडिया है कि मेरे को लाइफ में कुछ बड़ा सा करना है, तो उन्होंने बड़ा बिजनेस डिसाइड किया कि मुझे लाइफ में कुछ बड़ा बिजनेस करना है। इनके आइडियाज में बहुत दम था, पर इनकी जेब में पैसा बहुत कम था। तो इन्होंने पब्लिक को बोला, आइए आइए मेरे कंपनी के शेयर्स में पैसा लगाइए, यानी क्या बन जाइए, शेयर होल्डर्स। आप पैसा लगा रहे हो तो आप मेरी कंपनी के मालिक, पैसा आपका, आइडिया हमारा। तो इस तरह से हम काम करेंगे। तो शेयर होल्डर्स आते dash of the company, owners और मेंबर्स ऑफ द कंपनी, क्योंकि ये पैसा लगा रहे हैं। तो शेयर होल्डर्स को बदले में क्या मिलेगा, डिविडेंड मिलेगा। यानी हर साल प्रॉफिट जो भी होगा साल का उसको डिवाइड किया जाएगा शेयर होल्डर्स में, जिसको हमने नाम दे दिया डिविडेंड्स। इतना ही नहीं, इतने सारे शेयर होल्डर्स खुद कंपनी को मैनेज नहीं करेंगे, इसके लिए कंपनी को मैनेज करने की जवाबदारी, जवाबदारी सॉरी, तो मैनेज करने की जवाबदारी किसके हाथ में दी गई, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। एक मार्क का ऑब्जेक्टिव आता है, Who are the board of directors? Elected representatives of shareholders. Friends, दो ऑब्जेक्टिव्स तो आपने ऐसे ही सीख लिए, shareholders are the dash of the company, owners और members of the company.
बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स किसे कहते हैं? Elected representative of share holders. ये कंपनी का ब्रेन है, सिर्फ सोचने का काम करते हैं, कंपनी कैसे मैनेज करनी है, कंपनी कैसे चलानी है। तो इन्होंने राइट हैंड को अपॉइंट किया जिसको नाम दिया सीएस यानी company secretary. Company secretary board of directors के हिसाब से काम करते रहता है। अब क्या यहां पैसा कोई और लगा रहा है? कौन लगा रहा है? Share holders. मैनेज कौन कर रहा है? Board of directors. तो पैसा इतना सारा देख के अच्छे अच्छे इंसान की नीयत बिगड़ सकती है। इसके लिए कानून बनाया गया इंडियन कंपनीज एक्ट 2013, ये लेटेस्ट वर्जन है। इसके पहले इंडियन कंपनीज एक्ट 1956 था। ज्यादा चेंजेस नहीं है, खाली एक्ट का नाम चेंज किया, थोड़ा उसको अपग्रेड किया है। तो कानून बनाया तो सब लोग फॉलो करेंगे नहीं। इसके लिए एक व्यक्ति को अपॉइंट किया गया जिसको नाम दिया गया आरओसी यानी रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज। हाँ, मेरा नाम भी आरओसी है। कैसे आया फ्रेंड्स? ओके, आज से कई साल पहले अप्रोक्सीमेटली 12 इयर्स बैक मैं क्लासेस पे सिखा रहा था यही चैप्टर यही टॉपिक। एक स्टूडेंट एक महीने के लिए गांव गया था, वहां से आया तो हम लोग डिस्कशन कर रहे थे कंपनी फॉर्म करनी है तो कंपनी का रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, तो किसकी ऑफिस में जाना पड़ता है? आरओसी के ऑफिस में जाना पड़ता है। ये डॉक्यूमेंट रजिस्ट्रेशन के लिए जमा किसके पास करेंगे? आरओसी के पास करेंगे। ऐसे स्टूडेंट्स जवाब दे रहे थे। तो वो स्टूडेंट जो गांव से आया था उसको सहन नहीं हुआ, उसने जोश में पूछ लिया, sir what is the full form of ROC? और मैंने मजाक मजाक में बोल दिया राकेश सर ऑफ कॉमर्स। उस दिन से मेरा नाम Roc Sir आ गया। उस दिन मेरे को समझ में आया कि स्टूडेंट्स के साथ ज्यादा मजाक नहीं करने का। चलिए दोस्तों, जोक सपाट, आगे बढ़ते हैं। अच्छा लगा हो तो उसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, रजिस्टर ऑफ कंपनीज हम सिखाने के लिए वर्ड यूज करते हैं। एक्चुअल में एक डिपार्टमेंट होता है ministry of corporate affairs. Ministry of corporate affairs, वहां जाके हमें रजिस्ट्रेशन करना होता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। नाउ सवाल है what is joint stock company, joint stock company क्या है? अब Joint Stock Company की अगर हम बात करें फ्रेंड्स, तो Joint Stock Company हमारे लाइफ का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। कैसे? सुबह से लेकर रात तक आप जितने भी प्रोडक्ट्स का यूज करते हो, कंजम्पशन करते हो, 99% वो Joint Stock Company की देन है। सुबह सुबह टूथपेस्ट टूथब्रश करते हो तो कोलगेट, कोलगेट भी एक Joint Stock Company है। वेफर कंजम्पशन करते हो तो लेस भी एक Joint Stock Company है। सॉफ्ट ड्रिंक कंजम्पशन करते हो तो वो भी एक Joint Stock Company है, पेप्सिको, कोका कोला एक्सेट्रा। आप व्हीकल्स का इस्तेमाल करते हो, मोबाइल का इस्तेमाल करते हो, नेटवर्क का इस्तेमाल करते हो, ये सब हमें किसने बना के दिया है? जॉइंट स्टॉक कंपनीज ने। तो Joint Stock Company हमारे लाइफ का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। आज हम इसके बारे में सीखने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे meaning of joint stock company. तो friends, meaning of joint stock company की अगर हम बात करें तो company is an association of persons. Association का मतलब होता है ग्रुप।
बड़े से ग्रुप को हमने नाम दे दिया एसोसिएशन। तो it is an association of persons formed for carrying out business activities and has a legal status independent of its members. जब हम कंपनी का रजिस्ट्रेशन करेंगे, किसके ऑफिस में जाएँगे? आरओसी के ऑफिस में जाएँगे, तो कंपनी को रजिस्ट्रेशन यानी इनकॉर्पोरेशन सर्टिफिकेट मिलेगा। और जब कंपनी को रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मिलेगा यानी ये उसका बर्थ सर्टिफिकेट, और इससे कंपनी को मिलती है इंडिपेंडेंट लीगल स्टेटस, यानी अपनी अलग पहचान, मेंबर्स अलग हैं, कंपनी अलग है, दोनों एक दूसरे के लिए जवाबदार नहीं है। ये समझना बहुत जरूरी है क्योंकि आगे हमें पॉइंट्स में यूज करना है। सेकंड वाला पॉइंट देख लेते हैं जो आपको दिया गया है, company can be described as an artificial person. Company artificial person है। हम सब लोग कौन है? नेचुरल पर्सन है। हम सबने नेचुरल प्रोसेसिंग से जन्म लिया है, 9 महीने पेट में रह के आए हैं तब जाके हमारा जन्म हुआ है। लेकिन कोई भी कंपनी को फॉर्म ऐसे नहीं किया गया है, हमने लीगल फॉर्मेलिटीज को कंप्लीट किया गया। तो it is an artificial person created by law having separate legal entity. अभी भी मैंने आपको बताया सेपरेट लीगल एंटिटी यानी सेपरेट लीगल स्टेटस, कंपनी अलग है, शेयर होल्डर्स मेंबर्स अलग हैं। एक और वर्ड दिया गया परपेचुअल सक्सेशन का मतलब होता है long and stable life. Company सालों साल चल सकती है। कोई भी व्यक्ति अगर मर जाए, for example promoter, director, secretary, share holders, company को फर्क नहीं पड़ता क्योंकि पुराने लोग जाते रहेंगे तो नए लोग आते रहेंगे और लोगों में कंपनी का आना जाना लगा रहेगा। अब धीरूभाई की डेथ के बाद कंपनी चल रही है? नहीं सर, वो तो दौड़ रही है, तो मुकेश भाई अंबानी चला रहे हैं। इस तरह से अगर कल को उन्हें कुछ हो जाता तो फिर कोई और वहां पे आ जाएगा, तो कंपनी सालों साल चलती रहेगी। वो एक आर्टिफिशियल पर्सन है। कंपनी को हार्ट है ही नहीं तो अटैक कहां से आएगा, क्योंकि वो आर्टिफिशियल पर्सन है। शरीर है ही नहीं, फिजिकल एग्जिस्टेंस है ही नहीं, तो बीमारी कहां से होगी, क्योंकि वो आर्टिफिशियल पर्सन है। तो इट हैज परपेचुअल सक्सेशन का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? लॉन्ग एंड स्टेबल यानी लॉन्ग एंड कंटिन्यूअस लाइफ। और एक वर्ड दिया गया and a common seal. Common seal का मतलब होता है रबर स्टैंप यानी signature of a company. Company खुद साइन नहीं कर सकती क्योंकि कंपनी को साइन करने के लिए हाथ चाहिए, जबकि कंपनी के पास बॉडी नहीं है, फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं है, तो कंपनी साइन कैसे करेगी? कंपनी के नाम पे ठप्पा बनाया गया रबर स्टैंप, जिसको नाम दिया गया कॉमन सील। तो common seal act as a signature of a company. आगे देखते हैं दोस्तों, इंट्रोडक्शन की बात करें तो उसमें कुछ और पॉइंट्स मैंने आपके लिए रखे हैं ताकि टॉपिक सीखने में आसानी हो। यहाँ पे पैसा कौन लगा रहा है मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, मैनेज कौन कर रहा है यह भी मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। टेक द स्क्रीनशॉट, आपको यहां वहां से नोट्स रेफर करने की जरूरत नहीं है, आपका टेक्स्ट बुक बेस्ट है। ओन वर्ड्स में लिखिए, कब तक रट्टा मार करते रहेंगे। तो capital is contributed by share holders, company is managed by board of directors. अब क्या होता है, कंपनी पब्लिक से पैसा लेती है बाय इशूइंग शेयर्स। तो टोटल पैसा फॉर एग्जांपल एक करोड़ टोटल कैपिटल कलेक्ट कर, छोटा सा एग्जांपल ले रहे हैं, कैलकुलेशन में आसानी होगी। एक करोड़ कलेक्ट करना, या चलो उसको और छोटा करते हैं, दस लाख रुपया कलेक्ट करना, टेन लैक्स पब्लिक से लेना है तो सबको शेयर बेचा जाएगा, एक शेयर दस रुपए का। अगर दस लाख पब्लिक से लेना है तो एक शेयर दस का, तो दस लाख रुपया कलेक्ट करने के लिए कितने शेयर्स बेचने पड़ेंगे पब्लिक को? जल्दी बोलिए, your time starts now. Yes, कितने? दस लाख कलेक्ट करने के लिए दस रुपए वाले एक लाख शेयर्स बेचेंगे, तब जाके कंपनी के पास पैसा आएगा। कितना पैसा आएगा? टेन लैक्स। तो कंपनी का जो टोटल कैपिटल उसको नाम दे दिया शेयर कैपिटल, और इसको छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड किया गया जिसको नाम दिया गया शेयर्स। जैसे हर शेयर का एक वैल्यू होता है जिसको हम बोलते हैं ओरिजिनल वैल्यू यानी फेस वैल्यू। दस रुपए का एक शेयर है। शेयर मार्केट में शेयर्स के दाम कम ज्यादा होते हैं तो वो market value MV, original price FP, और शेयर मार्केट में जो प्राइस है वो मार्केट वैल्यू है। ये नॉलेज के लिए चीजें मैं आपको बता रहा हूँ। और लास्ट पॉइंट तो आपको मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है कि registration of joint stock company is compulsory. Company का रजिस्ट्रेशन करना compulsory as per company act 2013। अब दो प्रकार की कंपनियां होती है फ्रेंड्स। कौन से दो प्रकार की कंपनियां होती है? Private company and public company, दोनों प्राइवेट सेक्टर में आती है। प्राइवेट कंपनी क्यों बोला? पैसा अपने लोगों से लिया गया, family members and relatives, known person से पैसा लिया तो प्राइवेट कंपनी है। अननोन पर्सन ने किसी भी व्यक्ति से पैसा ले लिया तो वो पब्लिक कंपनी है। तो रिलायंस प्राइवेट कंपनी के पब्लिक कंपनी है। रिलायंस ने पब्लिक से पैसा लिया है तो वो पब्लिक कंपनी है। अगर परिवार के लोग पैसा लगाते हैं तो वो प्राइवेट कंपनी। कैसे पता चलेगा कंपनी प्राइवेट है कि पब्लिक है? आखिरी वर्ड, अगर प्राइवेट कंपनी है तो आखिरी वर्ड प्राइवेट लिमिटेड होगा, और पब्लिक कंपनी है तो प्राइवेट निकाल देंगे, आखिरी वर्ड लिमिटेड होगा। फ्रेंड्स इससे आसान नहीं हो सकता। चेक कीजिएगा कोई भी कंपनी का नाम, इतने सारे प्रोडक्ट्स आपके घर में रहते हैं तो थोड़ा चेक कर लेंगे। आखिरी वर्ड लिमिटेड है तो वो पब्लिक कंपनी है, आखिरी वर्ड प्राइवेट लिमिटेड है तो वो प्राइवेट कंपनी है। अब इसमें मिनिमम और मैक्सिमम मेंबर्स कितने होते हैं? प्राइवेट कंपनी को शुरू करना है तो कम से कम दो लोग होने चाहिए।
मैक्सिमम 200 मेंबर्स। अभी तो वन पर्सन कंपनी भी आया हुआ है। Minimum 2, maximum 200। Public company minimum 7 and maximum no limit on members. Liability of members is limited, यानी कोई तुम्हारी पर्सनल प्रॉपर्टी को टच नहीं कर सकता। कल को कंपनी डूब गई तो तुम्हारा उतना ही पैसा डूबेगा जितना तुमने शेयर्स में इन्वेस्ट किया है। एंड लास्ट पॉइंट इज, यहाँ पे हम फॉलो करेंगे, यानी it is govern by Indian Companies Act 2013। तो चलिए दोस्तों डेफिनेशन देखते हैं। डेफिनेशन किसने दिया है? According to Companies Act 2013 section 2 subsection 20। कैसे रीड किया जाता है? Section 2 subsection 20, the term company means a company. Company means a company incorporated यानी रजिस्टर्ड अंडर द कंपनीज एक्ट 2013 या फिर और एनी प्रीवियस कंपनी लॉ। तो इनका कहना क्या है? कंपनी का मतलब एक कंपनी जिसका हमने इनकॉर्पोरेशन यानी रजिस्ट्रेशन किया है अंडर कंपनीज एक्ट 2013, या इसके पहले वाला कोई भी कंपनीज एक्ट हो सकता है, जैसे पहले हुआ करता था इंडियन कंपनीज एक्ट 1956। सिंपल सा डेफिनेशन है, याद करना भी आसान है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट इज, ये भी एक डेफिनेशन है प्रोफेसर हैनी का कि Joint Stock Company एक वॉलंटरी एसोसिएशन है, लोग अपनी मर्जी से यहाँ पे आते हैं फॉर प्रॉफिट, यहाँ पे मिलके बिजनेस करेंगे, प्रॉफिट को शेयर करेंगे। इतना ही नहीं, यहाँ पे जो कंपनी का कैपिटल है it is divided into transferable shares. Transferable यानी इजीली हम क्या कर सकते हैं, buying and selling. The ownership of which is the condition of membership, यानी अगर आपको इसका मेंबरशिप चाहिए तो आपको शेयर्स खरीदने पड़ेंगे, शेयर्स का ओनर बनना पड़ेगा। The ownership of which is the condition of membership. जो डेफिनेशन आपको याद हो लिख लीजिएगा, टेक द स्क्रीनशॉट, आपके मोबाइल में नोट्स रहने वाले हैं। स्मार्ट वे से चीजों को सीखना है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, FeaturesOfJointStockCompany में कुछ पॉइंट्स तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। फॉर एग्जांपल कंपनी, पहला पॉइंट, कंपनी कौन सा पर्सन है? आर्टिफिशियल पर्सन है, because it is created by law. Company is an artificial person because it is created by law. Company भले आर्टिफिशियल पर्सन है लेकिन वो किसी भी नेचुरल पर्सन की तरह काम कर सकती है। किसी को अपॉइंट करना हो, कहीं से लोन लेना हो, कंपनी के नाम से प्रॉपर्टी लेनी हो तो वो कर सकते हैं। पॉइंट नंबर 2 भी मैंने आपको सिखाया, सेपरेट लीगल एंटिटी यानी सेपरेट लीगल स्टेटस। कंपनी अलग है, शेयर होल्डर्स अलग हैं, दोनों एक दूसरे के लिए जवाबदार नहीं है। कल को आपकी कंपनी डूब गई तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, कोई आपसे पैसा वसूलने वसूली भाई नहीं आएगा। पॉइंट नंबर 3, फॉर्मेशन। कंपनी को फॉर्म करना है तो क्या-क्या करना पड़ेगा? कंपनी का फॉर्मेशन थोड़ा डिफिकल्ट है, लीगल फॉर्मेलिटीज हमें कंप्लीट करने पड़ते हैं। फॉर्मेशन करने के लिए पहले हमें आरओसी के ऑफिस में जाके रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, फॉर्मेलिटीज कंप्लीट करने पड़ेंगे। मैं आपको बता दूँ, फॉर्मेशन के लिए सर्टिफिकेट लगता है, रजिस्ट्रेशन करेंगे तो रजिस्ट्रेशन यानी इनकॉर्पोरेशन सर्टिफिकेट मिलेगा। ये मिलने के बाद प्राइवेट कंपनी अपना बिजनेस शुरू कर सकती है, लेकिन पब्लिक कंपनी को दूसरा सर्टिफिकेट भी चाहिए जिसको नाम दे दिया ट्रेडिंग सर्टिफिकेट और business commencement certificate. It is nothing but permission to start business. जब तक ये सर्टिफिकेट नहीं मिलता कंपनी अपने बिजनेस को स्टार्ट नहीं कर सकती। पॉइंट नंबर 4 बता चुका हूं, परपेचुअल सक्सेशन यानी long and stable life. Company is not affected due to death, insolvency of any of its members, director etcetera. कोई भी व्यक्ति कंपनी से आता जाता रहेगा, इससे कंपनी को फर्क नहीं पड़ेगा, तो कंपनी चलती रहेगी। लोगों का क्या है, आते जाते रहेंगे। Point number 5 is control. Company का कंट्रोल, कंपनी का मैनेजमेंट किसके हाथ में है? Board of directors. Who are the board of directors? Elected representatives of shareholders. Point number 6, अच्छा बीओडी को कौन अपॉइंट करते हैं? शेयर होल्डर्स इलेक्ट करते हैं, क्योंकि उनको वोटिंग पावर दिया गया है। तो इनडायरेक्टली शेयर होल्डर्स उसको अपॉइंट करते हैं, लेकिन डायरेक्टली कौन मैनेज करते हैं? Board of directors. Point number 6 is liability. Liability of members is limited up to extent of unpaid value of shares held by them. यानी आपने जितने के शेयर खरीदे हैं उतना ही पैसा देना है। फॉर एग्जाम्पल आपने 1000 रुपए के शेयर्स खरीदे और 800 पे किया है, पार्टली पेड शेयर्स हैं 800, तो बैलेंस अमाउंट इज 200। तो your liability is limited up to extent of unpaid value of shares held by you. यानी अगर कुछ बैलेंस है तो वो आपने देना है, अगर पूरा पैसा स्टार्टिंग में दे चुके हो तो आपको 1 रुपया भी देने की जरूरत नहीं है। Next one is common seal. ये मैं आपको ऑलरेडी इंट्रोडक्शन में बता चुका हूं। देखिए कैसे इंट्रोडक्शन आपने समझा तो पॉइंट्स कितने आसान हो जाते हैं। कॉमन सील यानी rubber stamp, it is affixed on important documents. Company का नाम लिखा रहता है, रिलायंस है तो रिलायंस लिखा रहेगा, टाटा है तो टाटा लिखा रहेगा, बाटा है तो बाटा लिखा रहेगा। तो ये स्टैम्प जब भी अफिक्स किया जाता है यानी लगाया जाता है, it has to be witness by 2 directors. दो डायरेक्टर्स गवाह के तौर पे साइन करते हैं और एक सिग्नेचर होता है सीएस का। ये आपको नॉलेज होना चाहिए। कल को आप में से कोई गलती से जानबूझ के सीएस बन गया तो। Point number 8 is risk bearing. Friends, इसमें क्या होता है, risk is divided among the shareholders. For example, आप कंपनी के शेयर होल्डर हो, आपने 1000 रुपया इन्वेस्ट किया है या चलो आपने 5000 इन्वेस्ट किया है, आज आपकी कंपनी डूब गई, कंपनी डूब गई तो आपका कितना पैसा डूबा? सिर्फ पांच हजार। तो किसी का पांच हजार, किसी का छह हजार, किसी का दस हजार, जिसने जितना इन्वेस्ट किया रहेगा। तो यहाँ पे क्या होता है, रिस्क जो है शेयर्ड किया जाता है किसमें? शेयर होल्डर्स में। तो ये एक बेनिफिट है, तो किसी एक को ज्यादा नुकसान नहीं होगा, तो risk is shared by all the members of the company यानी शेयर होल्डर्स ऑफ द कंपनी। तो ये इसका प्लस पॉइंट भी माना जाता है, जिसकी वजह से कंपनी कोई भी रिस्की बिजनेस को स्टार्ट कर सकती है। Now let us see the MeritsOfJointStockCompany. Friends, merits की अगर हम बात करें तो पॉइंट नंबर वन फीचर्स में से लिया गया limited liability. Liability of shareholders is limited up to extent of unpaid value of shares held by them. यानी कंपनी को हैवी लॉस होता है तो इनकी पर्सनल प्रॉपर्टी को कोई इफेक्ट नहीं होगा। Point number two is transfer of interest, यानी यहाँ पे हम बात करें ट्रांसफर ऑफ शेयर्स की हम बात करें। In public company shares are freely transferable, आप जब चाहो शेयर्स का बाइंग एंड सेलिंग कर सकते हो, लेकिन प्राइवेट कंपनी में shares are not freely transferable, ये आपको याद रखना है। Point number three, perpetual existence, यानी long and stable life, company is not affected due to death, insolvency और lunacy of any of its member. कल को किसी मेंबर की दिमागी हालत ठीक नहीं है, कल को कोई मेंबर इंसॉल्वेंट हो जाता है या किसी की डेथ हो जाती है तो उससे कंपनी को फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि लोगों का क्या है, आते जाते रहते हैं। ये डायलॉग किधर भी इस्तेमाल ना करें। एक स्टूडेंट ने इस डायलॉग को इस्तेमाल किया था, मैं आपको बता दूं, उसके पड़ोस में कोई एक्सपायर हो गया, किसी ने बताया कि ये एक्सपायर हो गया और बंदे ने कहा इंसान का क्या है, आते जाते रहता है। सामने वाले को बहुत फील हुआ तो उसने उसको बगैर साबुन के धोया। तो ऐसा आपके साथ ना हो, इसके लिए रिक्वेस्ट है, मेरा डायलॉग कहीं इस्तेमाल ना करें। Point number four is scope for expansion. अब Joint Stock Company में क्या है, एक्सपांशन के चांसेस हैं। एक तो यहाँ पे कंपनी के मैनेजमेंट एक्सपर्ट्स के हाथ में दी गई है, प्लस कंपनी हर साल प्रॉफिट का कुछ हिस्सा सेव करती रहती है, जमा करती रहती है रिजर्व्स में। जब बड़ी रकम हो जाती है तो ये वो पैसा बिजनेस में इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर वही पैसा, यानी पैसा पैसे को खींचता है। कैसे पैसा पैसे को खींचता है? यस, एक बिजनेस से पैसा कमाया दूसरे में लगाया, दूसरे से कमाया तीसरे में लगाया, दोनों से तीनों से कमाया चौथे में लगाया। रिलायंस का एग्जाम्पल ले लो, टाटा का एग्जाम्पल ले लो, ऐसे कई सारी कंपनियां। तो यहाँ पे पूरे पूरे चांसेस हैं बिजनेस के एक्सपांशन से, क्योंकि कंपनी के पास पैसा कलेक्ट करने के नंबर ऑफ सोर्सेस अवेलेबल हैं। उसके लिए अलग से सोर्सेस ऑफ कैपिटल करके भी टॉपिक आपको आएगा इन फ्यूचर चैप्टर्स में, हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे एक्सपांशन के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। पॉइंट नंबर फाइव आपको पता है, जो मैनेजमेंट है वो प्रोफेशनल्स के हाथ में दी गई है। That is the heading given is professional management. Company हर काम के लिए एक्सपर्ट्स को अपॉइंट करते हैं, क्योंकि कंपनी के पास पैसे की कोई कमी नहीं है, दे वांट द बेस्ट। अगर आप भी बेस्ट हो तो कंपनी आपको वेलकम करेगी। आज भी बड़ी-बड़ी कंपनीज में अच्छे लोगों को ढूंढा जाता है, प्रोफेशनल्स चाहिए, एक्सपर्ट्स चाहिए जो कंपनी को कहाँ से कहाँ पहुँचा सके, ना कि कहाँ से कहाँ पहुँचा सके। तो these were the MeritsOfJointStockCompany. आगे बढ़ते हैं दोस्तों, let us see the LimitationsOfJointStockCompany. Point number 1, complexity in formation, यानी डिफिकल्ट फॉर्मेशन। कंपनी फॉर्म करना आसान नहीं है, स्टेजेस फॉलो करने पड़ते हैं, उसका भी अलग से टॉपिक है आपको। स्टेजेस इन कंपनी फॉर्मेशन, 4 स्टेजेस होते हैं, प्रमोशन, इनकॉर्पोरेशन, फिर पब्लिक से पैसा लेना तो कैपिटल सब्सक्रिप्शन स्टेज, फिर चौथा होता है ट्रेडिंग सर्टिफिकेट यानी बिजनेस कमेंटमेंट स्टेज। हर स्टेज में नंबर ऑफ फॉर्मेलिटीज होती हैं। तो कंपनी को फॉर्म करना हो तो टाइम भी लगता है, मनी भी लगता है, एफर्ट भी लगता है, जो हर एक के बस की बात नहीं है। तो formation is very very complicated यानी difficult, time consuming and lengthy procedure. Point number 2 secrecy. यहाँ पे हम राज को राज नहीं रख सकते। क्यों नहीं रख सकते? क्योंकि कंपनी को हर साल अपने अकाउंट्स न्यूज़पेपर में पब्लिश करने पड़ते हैं, एज पर द एक्ट रूल है भाई, अकाउंट्स दिखाने पड़ेंगे, सारी चीज़ें बतानी पड़ती है, और इस इंफॉर्मेशन का कोई भी मिसयूज कर सकता है, तो ये माइनस पॉइंट है। Point number 3, impersonal work environment. Yes, यहाँ पे वो पर्सनल टच मिसिंग है। फॉर एग्जाम्पल, मुकेश अंबानी को पता है कि ये एम्प्लॉय मेरी कंपनी में काम करता, नहीं पता है। लाखों लोग उस बंदे की इतनी सारी कंपनीज और ब्रांचेस में काम करते हैं, तो ये बंदा डेली एक एक को गुड मॉर्निंग बोलने नहीं जाता। तो ये इम्पर्सनल वर्क एनवायरनमेंट होता है। कई बार इनको लगता है कि हमारी और कोई ध्यान देने वाला नहीं है, कोई हमारी सुनने वाला नहीं, तो ये थोड़ा डीमोटिवेटेड फील करता है, और जब बंदा डीमोटिवेटेड हो जाता है तो उसका परफॉर्मेंस लो हो जाता है, जो कि माइनस पॉइंट है। पॉइंट नंबर 4 फर्स्ट से कनेक्टेड है, न्यूमरस रेगुलेशन यानी नंबर ऑफ क्या बोलते हैं फॉर्मेलिटीज होते हैं, बहुत सारे फॉर्मेलिटीज पूरे करने पड़ते हैं तब जाके कंपनी फॉर्म होती है। चलो कंपनी जैसे तैसे हमने फॉर्म कर ली, उसके बाद भी ना हमें समय समय पे कई सारे डॉक्यूमेंट्स जमा करने हैं। किसके पास जमा करने हैं? आरओसी के पास जमा करने हैं कई सारे डॉक्यूमेंट्स। नहीं जमा किया तो आरओसी लगाएँगे फाइन्स एंड पेनल्टीज। तो ये बहुत सारे जो है फॉर्मेलिटीज हैं, तो ये परेशान करते हैं, हम कंपनी को स्मूथली रन नहीं कर सकते। Point number 5, delay in decision making. यहाँ पे हम फटाफट डिसीजन नहीं ले सकते क्योंकि डिसीजन मीटिंग में होती है, और मीटिंग लेने के लिए ना लंबा चौड़ा प्रोसीजर फॉलो करना पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल शेयर होल्डर्स की मीटिंग जो साल में एक बार होती है, जिसको हम बोलते हैं AGM, annual general meeting. Annual यानी ईयरली मीटिंग ऑफ शेयर होल्डर्स।
तो अगर मीटिंग बुलानी है तो 21 दिन पहले सबको नोटिस भेजना है। नोटिस के साथ एजेंडा, एजेंडा कुछ लोग उसको एगेंडा बोलते हैं, एगेंडा नहीं होता, एजेंडा होता है, यानी पॉइंट्स जो हम मीटिंग में डिस्कस करने वाले हैं। तो इसको बनाना है, छापना है, लोगों तक भेजना है, लोगों को मीटिंग के लिए इनवाइट करना है, मीटिंग का पूरा बंदोबस्त करना है। तो नंबर ऑफ फॉर्मेलिटीज वो पूरे करने पड़ते हैं और वहां पे मेंबर्स आके मिलके डिसाइड करते हैं बाय वोटिंग। तो ये लंबा चौड़ा प्रोसीजर है, यानी एक महीना ऐसे निकल जाता है अगर कोई भी डिसीजन लेना हो, तब तक हमारे हाथ से मौका निकल जाएगा, क्योंकि हम फटाफट डिसीजन यहाँ पे नहीं ले सकते as in case of sole trading concern. Friends, point number 6 is oligarchic management. अब ओलिगार्चिक मैनेजमेंट क्या होता है? जब मुट्ठी भर लोग पूरी इतनी बड़ी बिजनेस एम्पायर को कंट्रोल करते हैं। डिसीजन कौन लेते हैं? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, क्योंकि उनके हाथ में मैनेजमेंट है, उनके हाथ में कमांड है। शेयर होल्डर्स मोर इन नंबर, लेकिन उनका डायरेक्ट कंट्रोल नहीं है। तो कई बार ना ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स मुट्ठी भर लोग जिनके हाथ में कंट्रोल है, ये अपनी मनमानी करते हैं। शेयर होल्डर्स के पास और कोई ऑप्शन नहीं होता, जो उससे डिससेटिस्फाइड होते हैं वो मार्केट में अपने शेयर सेल कर सकते हैं, उनके पास और कोई ऑप्शन नहीं है। तो ये माइनस पॉइंट है कि मुट्ठी भर लोग कई बार यहाँ पे अपनी मनमानी करते हैं और पब्लिक को इससे कई बार तकलीफ होती है, परेशानी होती है। Point number 7 is conflict in interest, यानी आपस में क्लैशेस हो रहे हैं। हर इंसान का ना अपना अपना स्वार्थ है यहाँ पे। फॉर एग्जाम्पल, एम्प्लॉयज चाहते हैं कि कंपनी हमें हर साल अच्छा बोनस दे, हमारी पगार बढ़ाए। कंज्यूमर्स चाहते हैं कि कंपनी हमारे लिए क्वालिटी गुड्स इंट्रोड्यूस करे, वो इनोवेशन करते रहे, नॉवेल्टी प्रोडक्ट्स लाते रहें। शेयर होल्डर्स चाहते हैं कि कंपनी हमें अच्छा डिविडेंड दे। तो हर इंसान का यहाँ पे अलग-अलग स्वार्थ है और कंपनी सबको यहाँ सेटिस्फाई नहीं कर सकती, जो कि माइनस पॉइंट है। तो friends, these were the limitations of joint stock company. Friends, आज हमने क्या-क्या चीजें कवर की, introduction of joint stock company, features, merits and limitations. उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा। Thank you all for your love and support.